दुनिया भर के राम भक्तों के लिए अयोध्या से एक बड़ी खबर आई है। भगवान श्री राम की धरती से यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राम मंदिर पर बहुत बड़ा ऐलान किया है। मंदिर कब तक तैयार होगा, कार्यक्रम कितना भव्य होगा, रामलला का मंदिर कितना बन गया है, कितना बाकी है, एक एक खबर आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले वो बड़ी खबर जिसका ऐलान सीएम योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या में राम मंदिर की तैयारियों का जायजा लेने के बाद किया है। अयोध्या में इस साल होने वाला दीपोत्सव में राम मंदिर के उद्घाटन का रिहर्सल दिखेगा। सीएम योगी ने कहा, दीपोत्सव के मौके पर मंदिर के उद्घाटन का पहला रिहर्सल नजर आएगा, यानी दीपोत्सव के आयोजन पर अयोध्या वैसी ही सजाई और संवारी जाएगी जैसा राम मंदिर के उद्घाटन के समय होने वाला है। योगी ने कहा, अयोध्या के सारे प्रोजेक्ट इकतीस दिसंबर तक पूरे हो जाएंगे और जनवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका उद्घाटन करेंगे।
अयोध्या के लिए, पूरे प्रदेश और देश के लिए एक गौरवशाली क्षण आने वाला है, जब जनवरी 2024 में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी के द्वारा 500 वर्षों के लंबे इंतजार को समाप्त करते हुए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम को एक बार फिर से उनके भव्य मंदिर में विराजमान कराने का एक दिव्य आयोजन होगा। एक नई अयोध्या, एक भव्य अयोध्या का दर्शन देश और दुनिया को देखने को मिलेगा। इसी की तैयारी हमारे स्तर पर प्रारंभ की गई है। इसका पहला रिहर्सल दीपोत्सव को देखने को मिलेगा। दीपोत्सव के आयोजन तक हमारा प्रयास होगा कि ज्यादातर प्रोजेक्ट हमारे अयोध्या के पूरे हो जाएं, जो बचेंगे 31 दिसंबर तक उन्हें पूरा करते हुए एक दिव्य और भव्य अयोध्या हम लोग देशवासियों को और दुनिया दुनिया के आने वाले श्रद्धालुओं को उपलब्ध करवाएंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि पूरी अयोध्या दीपोत्सव के लिए तो पहले से तैयार है, जनवरी 2024 के उस भव्य आयोजन के लिए भी अपने आप को तैयार करेगी, जिसका इंतजार सदियों से अयोध्या वासियों को, प्रदेशवासियों को और हर सनातन धर्मावलंबी को विगत 500 वर्षों से है। वह हम उसी उत्साह उमंग के साथ अयोध्या के अंदर उस आयोजन को आयोजित कर पाएंगे।
जनवरी में उद्घाटन होना है, इसलिए निर्माण भी जोर शोर से हो रहा है। मंदिर समय पर तैयार हो जाए, इसलिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद निर्माण कार्य का जायजा लेने के लिए अयोध्या पहुंचे। सीएम योगी ने मंदिर के पूरे कैंपस का मुआयना किया। मुख्य द्वार से लेकर गर्भगृह तक, खंभों से लेकर दीवारों और फर्श तक निर्माण कार्य की एक एक प्रगति को खुद देखा। दो महीने के अंदर सीएम योगी दूसरी बार राम मंदिर की प्रगति देखने के लिए अयोध्या पहुंचे। राम मंदिर की प्रगति का मुआयना करते हुए योगी उस जगह पर पहुंचे जहां गर्भगृह बन रहा है। गर्भगृह अभी पूरी तरह बनकर तैयार नहीं हुआ है, लेकिन सीएम योगी ने वहां माथा टेका और गर्भगृह के निर्माण की प्रगति भी देखी। मुख्यमंत्री योगी ने मंदिर बनाने में लगे इंजीनियर से बात की, कितना काम हुआ है, कितना बचा है, एक जानकारी, एक एक जानकारी योगी आदित्यनाथ ने इंजीनियर से ली। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं जिसमें योगी आदित्यनाथ उस गर्भगृह में पहुंचे जहां पर भगवान राम की प्रतिष्ठा विराजमान होगी। भगवान राम का जो बाल स्वरूप है उसको वहां पर विराजमान किया जाएगा। लेकिन जब योगी वहां पर पहुंचे तो उन्होंने पहले वहां पर माथा टेका, भगवान का आशीर्वाद लिया और उसके बाद इंजीनियर से मंदिर में कितना काम पूरा हुआ है उसके बारे में पूरी जानकारी ली। एक एक करके हर जगह पर जाकर योगी आदित्यनाथ ने मुआयना किया कि आखिर कहाँ कितना काम बचा है और कितना काम कितने वक्त में पूरा हो जाएगा। तो योगी आदित्यनाथ ने वहां पर इस तरीके से राम मंदिर की तैयारियों का पूरा जायजा लिया। राम मंदिर कितना तैयार हुआ है उसकी कुछ तस्वीरें आपको दिखाते हैं। मंदिर कितना तैयार है ये आप तस्वीरों में देखिए। ये अयोध्या के भव्य राम मंदिर की सबसे नई तस्वीर है। देखिए अंदर की जो तस्वीरें सामने आ रही हैं जिसमें ग्राउंड फ्लोर सबसे पहले दिखाई दे रहा है। ग्राउंड फ्लोर का काम लगभग पूरा होने को है। सिर्फ जो काम इस वक्त चल रहा है वो फिनिशिंग का काम चल रहा है। कितने बड़े एरिया में ये मंदिर बन रहा है उसकी तस्वीरें, उसके वीडियोस लगातार सामने आ रहे हैं। जो कारीगर वहां पर काम कर रहे हैं, जो इंजीनियर्स वहां पर काम कर रहे हैं, वो लगातार दिन रात करके राम मंदिर को पूरा करने में लगे हुए हैं। राम मंदिर की तस्वीरें आपने देखी, मंदिर कितना बन गया है ये पूरा देश जानना चाहता है। राम मंदिर का गृह मंडप बनकर तैयार हो गया है, परिक्रमा पथ भी बनकर तैयार हो गया है, ग्राउंड फ्लोर का कंस्ट्रक्शन पूरा हो चुका है, ग्राउंड फ्लोर की फिनिशिंग का काम जारी है। तो गृह मंडप इस वक्त पूरी तरह बनकर तैयार हो गया है, परिक्रमा पथ भी बनकर तैयार हो गया है, क्योंकि गृह मंडप ग्राउंड फ्लोर वही जगह है जहां पर सबसे नीचे वाला फ्लोर जहां पर रामलला को विराजमान किया जाएगा, वहीं पर गृह मंडप है। और परिक्रमा पथ यानी कि जो भी लोग वहां पर पहुंचेंगे वो उसी परिक्रमा पथ का इस्तेमाल करेंगे पूरे मंदिर की परिक्रमा करने के लिए। तो राम मंदिर की जो भी जानकारियां सामने आ रही हैं वो लगातार हम आपसे शेयर कर रहे हैं कि कितना काम इस वक्त हो चुका है और कितना काम अभी बाकी है। तस्वीरें जो वहां से लगातार सामने आ रही है उसमें दिखाई दे रहा है कि फिनिशिंग का काम हो रहा है। और राम मंदिर में देखिए ग्राउंड फ्लोर का जो कंस्ट्रक्शन है वो पूरा हो चुका है, ग्राउंड फ्लोर की फिनिशिंग का काम चल रहा है, यानी कि जो पिलर्स खड़े किए गए हैं, जो कारीगरी वहां पर पत्थरों में दिखाई दे रही है, उसमें हर बारीकी दिखाई दे, इसका ध्यान बाकायदा वहां पर रखा जा रहा है। ग्राउंड फ्लोर को सबसे पहले तैयार किया जाएगा और उसके बाद जो ऊपर के फ्लोर्स हैं उनको तैयार किया जाएगा, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पर ही वो गर्भगृह है जहां पर रामलला विराजमान होंगे। हालांकि अभी एक अस्थायी मंदिर पर रामलला को विराजमान किया गया है, लेकिन जो अपनी असली जगह है, यानी कि जहां पर पहले रामलला विराजमान थे, जहां पर टेंट में विराजमान थे, अब वहां पर एक भव्य मंदिर बन रहा है और उसी भव्य मंदिर के गर्भगृह में रामलला विराजमान होंगे। लगातार जिसका भी काम हो रहा है उसकी तस्वीरें, उसकी वीडियोस चंपत राय की तरफ से शेयर किए जा रहे हैं। योगी आदित्यनाथ खुद लगातार वहां पर पहुंच रहे हैं और इसी महीने में वो दो बार पहुंचे हैं और वहां पर जाकर उन्होंने देखा कि कितना काम पूरा हो चुका है। राम मंदिर का शुभारंभ जनवरी महीने में हो जाएगा। 22 जनवरी वो तारीख है जब मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। जनवरी में खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंदिर का उद्घाटन करेंगे। शिलान्यास भी मोदी ने ही किया था और उद्घाटन भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद ही करेंगे। और ये पूरा उत्सव जो है वो 7 से 11 दिन तक मनाया जाएगा। यानी कि जब भगवान राम का मंदिर बनकर तैयार होगा, जब उसका उद्घाटन होगा, तब तो अयोध्या एक उत्सव मनाएगी, क्योंकि भगवान राम अपनी असली जगह पर अपने गर्भगृह में विराजमान हो जाएंगे और एक भव्य मंदिर की तस्वीर लोगों के सामने 22 जनवरी को दिखाई देगी, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसका उद्घाटन करेंगे। तो मंदिर में किस तरीके का काम पूरा हुआ है उसकी तस्वीरें आप देखिए। यहाँ पर देखिए, ये ग्राउंड फ्लोर की वो तस्वीर है और ऊपर एंगल से ली हुई वो तस्वीरें हैं। हर एंगल इसमें अलग-अलग मंडप बनाए गए हैं। जो कारीगर काम कर रहे हैं वो कितनी बारीकी से काम कर रहे हैं, जिस पत्थर को किस तरीके से उस पर नक्काशी की गई है वो पूरी तरह उभर कर आए, इसका ध्यान रखा जा रहा है। यही वजह है कि इस वक्त फिनिशिंग पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है। ये देखिए, एक मंडप दिखाई दे रहा है और अलग-अलग मंडप है जिसको क्रॉस करते हुए आप गर्भगृह में पहुंचेंगे जहां पर रामलला विराजमान होंगे।